ड्राइव एक्स्ट्रीम इंडिया की वीडियो देखने से पहले सब्सक्राइब को बटन दवाना ना भूले और साथी साथ बेल आइकन को दवाना ना भूले ताकि आपको मिले सबसे पहले नोटिफिकेशन हलो दोस्तों आपका स्वागत्त हमारे इस चैनल पर मेरा नाम ही तेंद्र और आप देख रहे हैं ड्राइब एक्स्ट्रीम इंडिया आज मैं आपके लिए लाया हूँ तो आज मैं बात करने माला हूँ और लिव नेक्स्ट जैन स्विफ्ट 2018 के बारे में तो आज हम जानेंगे कि नई स्विफ्ट में क्या-क्या फीचर से और कौन से कौन से विरियंट से तो हम पहले शुरुवात करेंगे इंजन से फिल लुक्स से उसके बाद जाएंगे किते variants है और इसका price किया है तो हम पहले engine की तरफ जाते है तो गाड़ी का engine कैसा है तो अगर मैं बात करूँ तो swift 1.2 liter K12 engine के साथ आती है और 1.3 liter diesel engine के साथ आएगी और इसमें कोई नया engine नहीं है जो पहले engine था वही engine के साथ आई हुई है इसमें कोई नया बदलाव नहीं किया गया है engine में अपे 83 PS का आपको power मिलेगा और diesel में बात करूँ तो यहाँ पे आपको 75 PS का power मिलेगा और यह आपको 5-speed manual और automatic दोनों में available रहेगी तो अब मैं चलता हूँ इसके looks के उपर तो गाड़ी looks में भी काफी अच्छी आगे से थोड़ा sporty look इसको दिया गया है side से भी change किया गया हुआ है तो और ज्यादा तर change के पीछे से भी किया हुआ है पीछे से काफी अच्छी दिखती है गाड़ी तो overall बहुत ही दिखने में sporty गाड़ी है गाड़ी में space भी अच्छा कासा दिया गया हुआ है interior भी गाड़ी का काफी change है पूरा change है तो अब मैं इ के बात को इसमें आपको 12 VARIANTS मिलते हैं जो कि 4 आपको पेटरोल में मिलेंगे और 400 अब को डीजल में में मिलेंगे अगर मैं बात करूँ तहां पर दो we लाइन एप की बात को तो आप पर LDI, VDI, ZDI और ZDI प्लस यह आपको मिलेगा अब मैं बात करता हूँ वेरेंट्स में आपको कौन से वेरेंट्स में क्या क्या मिलने वाला है तो अकर मैं बात करूँ तो यहाँ आपको LXI और LDI जो है वहाँ पर आपको मिलेगे चौदा इंच के टायर आपको मिलेंगे वील्स मिलेंगे चौदा इंच के आपको इसमें ABS, EDB, Brake Assist, Dual Airbag, Dual Front Airbag आपको मिलेगा और 5-speed का Manual आपको Transmission मिलेगा तो यह काफी अच्छी बात है अगर आप बेस मॉडल ले रहे हैं Swift का जैसे कि डीजल में पेट्रोल में Alexa है और डीजल में LDI तो यहाँ पर आपको safety features मिलेगा जो कि इसके जो पहले इसके model थे जो Swift में वहाँ पर आपको safety features नहीं मिलते थे ABS नहीं था उसमें तो वहाँ पर गाड़ी काफी मार खाती थी लेकिन अब मैं बात करें इसमें यहाँ पर हर चीज अब standard मिला है तो यह काफी अच्छी बात है तो इसके लिए थमसब तो बनता है मारूती के लिए अगर अब मैं बात करूं इसके उपर का variants यहाँ तो VXI औ audio control लाइगा यहाँ तक आप जो steering आपका जो रहेगा वहाँ पर आपको audio controls मिल जाएंगे उसमें cruise control नहीं है मैं आपको यह बाता दू तो आपको यह एक्स्ट्रा चीज आपको मिलेगा इसके नीच वाले model से अब मैं बात करता हूँ ZXI और ZDI जी हाँ अब मैं बात करता हूँ ZXI और ZDI और ZXI ZDI में आपको मिलेगा 15 इंच के alloy wheels मिलेंगे यहाँ पर smart key push start stop button मिलेगा आपको मतलब अब button दवा के गाड़ी start करते हैं आपको चाबी लगाने की ज़रूत नहीं है center locking की linking sensor भी मिलेगा यहाँ पर automatic climate control का भी आपको features मिलेंगे तो यह कुछ था जो आपको ZXI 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 ZDI में आपको मिलेगा तो अब मैं बात करता हूँ कि आपको अगर ZXI plus और ZDI plus जो आपको top model है जी हाँ यहाँ पर आपको automatic नहीं मिलने वाला जी हाँ यहाँ यहाँ पर आपको automatic option नहीं है तो यह क्या extra features ZXI plus ZDI plus में आपको मिलता है तो मैं बता हूँ यहाँ आपको touch screen मिलेगा 7 inches का touch screen मिलेगा apple carplay और android auto features मिलेगा उसमें navigation मिलेगा reverse parking camera मिलेगा आपको LED projector headlamps मिलेगे आपको with DRL और मैं बात करूँ यहाँ पर dual tone का आपको मिलेगा body का और यहाँ पर 15 inch का आपको alloy wheels भी आपको गाड़ी के साथ मिल रह है तो अब मैं बात करूँ इसके pricing की जो ZXI plus है और ZDI plus है तो यहाँ पे क्यों automatic नहीं है क्योंकि इसका price काफी जादा हो जाता उस वजह से यहाँ पे इन लोगों ने इसको automatic पे नहीं रखा हुआ है जो कि सही भी बात है क्योंकि अगर मैं बात करूँ बलेनों की तो बलेनो में भी आपको automatic मिलता है जो कुछ इसी price range पे आ जाता पर यह उससे भी महंगी चली जाती तो और उसका जो gearbox है automatic है यह swift जो अभी EMT में आने वाली है उससे बहतर है इसका price actual में उससे इसलिए इसमें automatic का option नहीं दिया गया हुआ है तो यह था मेरा variance का मैंने आपको बता दिया यहाँ पे अब मैं बात को इसकी pricing की तो इसकी pricing शुरू होगी और यह 8-9 लाग तक जाएगी तो यह गाड़ी आने से पहले मैंने सुचा आपको मैं थोड़ा बता दू गाड़ी के variance क्या है गाड़ी में क्या क्या features दिये गया हुए है क्योंकि इसकी booking चालू हो चुकी है तो अब जैसे ही गाड़ी आएगी तम इसका review करेंगे तो हमें गाड़ी जल्दी मिले क्योंकि अभी तक showroom में गाड़ी आई नहीं हुई है तो हमें इसका review लेके आएगे आपके लिए तो हमारे वीडियो आपको पसंद आया हो अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो आप like का button दबाना ना भूले सब्सक्राइब करना पता है कि YouTube ने लगा दिया है thousand subscriber और मेरे कुछ ही कम है तो अगर आप सब्सक्राइब कर देंगे तो आप मेरी help हो जाएगे और आपको भी ऐसे informative वीडियो जाते रहेंगे रिव्यू जाते रहेंगे आप मेरा चैनल देख सकते हैं तो चलिए हम चलते हैं अपने आगले वीडियो के साथ आते हैं बाई